Uttar Pradesh में एक बार फिर जहरीली शराब ने अपना कहर बरपा दिया है। बाराबंकी में रामनगर के रानीगंज में जहरीली शराब पीने से अब तक 14 लोगों की मौत हो चुकी है। योगी सरकार ने इस मामले में एक्शन लेते हुए जिला आबकारी अधिकारी एसएन दुबे, उत्पाद शुल्क अधीक्षक, 3 हेड कांस्टेबल और एक्साइज के 5 कांस्टेबलों को निलंबित कर दिया है। इसके अलावा सीओ इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर और पुलिस के 2 कांस्टेबल भी निलंबित किए गए हैं। वहीं शराब के ठेका मालिक आरोपी सुनील जायसवाल को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मरने वालों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त की है और कड़ी कार्रवाई के आदेश दिए हैं। सीएम योगी ने डीएम और एसपी को तुरंत मौके पर पहुंचने और मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध करवाने के आदेश दिए। इसके अलावा दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई के आदेश देते हुए योगी ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी एक्साइज को भी तुरंत जांच के आदेश दिए हैं।
कैसे मौत हुई इनकी?
रानीगंज में दारू पिए, देसी शराब ठेका पे, घर को आए, खाना पीना खाए, फिर उसके बाद रात में तबीयत खराब हो गई, उल्टी होने लगी, अस्पताल लाए, यहाँ एक्सपायर हो गए।
कौन सी दारू पी थी?
देसी।
कच्ची?
देसी जो ठेका पे बिकती है।
दारू पिए रहे और घर वाले जब जान पाए पलटी उल्टी करे लगे तो गाड़ी करके लेकर आए, गाड़ी करके बस लेके जात रहे। अब बाराबंकी लटटे रहे थे, खत्म हो गए तो लौट आए हैं। अब शादी भी घर में है, अब बताओ ये लोग बहुत परेशान में है, क्या करें। ये बताए नहीं कि हम दारू पिए हैं, घर पर किसी से बताए नहीं।
यह पता चला है कि इन सभी मरीजों ने कल जो है शराब का सेवन किया था। इसके अलावा इनके लक्षण भी एक जैसे हैं कि उल्टी, पेट में दर्द, कुछ और उलझन जैसा महसूस होना, सांस फूलना वगैरह। तो कारण कुछ अस्वाभाविक ही लगता है। अब इसमें तो आगे पुलिस प्रशासन की जांच एवं अगर जरूरत पड़े तो पोस्टमार्टम के बाद ही स्थिति स्पष्ट हो पाएगी।